नमस्कार दोस्तों, दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस से पैश्विक महामारी बन चुका है और उसके चलते हैं प्रधानमंत्री जी ने 21 दिन का लॉकडाउन किया है पूरे भारत को, समुझे भारत को, मतलब 21 दिन तक अब कुछ भी हल चल नहीं होगी, खुशी-खुशी मानो उस बात को या गम में रखो, दुख हो जाओ, पहला है कि दुखी रहो गए आप, कि 21 दिन के लिए नहीं जाना पड़ रहा कहीं भी, मुझे पार्टी करने थी, मुझे यहां जाना था, मुझे दोस्तों से मिलना था, बहुत सारे चीज़ें होती हैं जो कि उसकी कोई मंजूरी नहीं है आपको, आप अभी कहीं नहीं जा सकते हैं, दूसरा है कि आप 21 दिन को एक अपॉर्जनिटी समझें और ये समझें कि इस 21 दिन को मैं कैसे, कैसे यूज करूँगा, आप इस 21 दिन का पूरे एक लिस्ट बनाओ, चार्ट बनाओ, जोन जो किताबें, और भी कोई किताब, कहानी की किताबें, या फिर कोई मोटिवेशनल किताब, या फिर कुछ भी कोई कविता की किताब, जो पढ़ना चाहते थे आप, नहीं पढ़ पारे थे, क्यों? क्योंकि सुबह आपको दफ्तर जल्दी जाना पढ़ता था, शाम को दफ्तर स कहती आती दी के ये कर दो, ये कर दो, ये कर दो, आप उसे कर सकते हैं किस दिन, क्योंकि कोई फोन करने वाला नहीं है, कोई कहने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, घर से भार जाना नहीं, आपका बड़ा मन कर रहा था, मैं ओनलाइन कोई चीज सीखू, मैं प्यानो ब कुछ चीजें लिखे उसको एकांत का रूप मिले आपको अब मिला है एकांत तसली से पूरा 21 दिन बेवाद मानुए मत क्या ऐसा कुछ लोगडाउन का पीरेड है आपको घर में खाना है खाने वाने की चीजें जरूत की सारे चीजें कोई बंदनी हो रही है उसके लिए बिल 21 दिन में या फिर डांस सीखना है गाने के रिप्टिस करनी है कुछ भी कर सकते हो 21 दिन आपको इतने मिले है अच्छे मिले है कि कोई पूछने वाला नहीं है बहिए कहा आने तू या और आफिस में हाया बेट कर दे है कुछ भी करना नहीं है मेरी इस बात को मानो मोदी जी की बात कमानो 21 दिन तक घर में रहो और जो कुछ नया सीख सकते हो या जो भी ऐसी इच्छा हैं जो अब तक आप नहीं कर पाए थे दफ्तर के चलते काम के चलते जिम्मेदारियों के चलते वो आप करो आपको मजा आएगा और इस मजे मजे में कब कोरणों भाग जाएगा